नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पर आने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे इस चैनल पर हिस्ट्री एंड बायोग्राफी और बहुत अच्छी अच्छी कहानी भी आती रहेगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 26/11 अटैक के बारे में। यह हमला आज की तारीख में हुआ था। 2008 के मुंबई हमले 26/11 के रूप में भी संदर्भित, नवंबर 2008 में हुए आतंकवादी हमलों की एक श्रृंखला थी, जब पाकिस्तान के एक इस्लामी आतंकवादी संगठन लश्कर ए तैयबा के 10 सदस्यों ने 12 समन्वित शूटिंग और बमबारी हमले किए थे। पूरे मुंबई में चार दिनों तक चलने वाला हमले, जिसकी व्यापक वैश्विक निंदा हुई, बुधवार 26 नवंबर को शुरू हुआ और शनिवार 29 नवंबर 2008 तक चला। नौ हमलावरों सहित कुल 175 लोग मारे गए और 300 से अधिक घायल हुए। स्थान एक मुंबई, भारत है। दो लियोपोल्ड कैफे है। तीन छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस है। चार ताजमहल पैलेस होटल है। पाँच ओबरॉय ट्राइडेंट है। छह कामा अस्पताल है। सात नरीमन हाउस है। आठ मेट्रो सिनेमा है। नौ सेंट जेवियर्स कॉलेज है। निर्देशांक 18.922125 डिग्री 72.832564 डिग्रीज दिनांक 26 नवंबर 2008, 29 नवंबर 2008 रात के साढ़े नौ, छब्बीस बटा ग्यारह, आठ बजे, उनतीस बटा ग्यारह I S T U T C साढ़े पाँच। हमले का प्रकार बम विस्फोट, गोलीबारी, सामूहिक हत्या, बंधक संकट, घेराबंदी, हथियार, शस्त्र ए के सैंतालीस, R D X, I D, grenade. मौतें एक सौ पचहत्तर, नौ हमलावरों सहित, घायल 300 जोड़ पीड़ित। पूरी सूची के लिए देखें हताहतों की सूची। अपराधी जकीउर रहमान लखवी और लश्कर ए तैयबा। प्रतिभागियों की संख्या दस रक्षक, एक राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड है, दो माकोस है, तीन मुंबई पुलिस है, चार भारतीय एटीएस है, पाँच रेलवे सुरक्षा बल है और छह मुंबई फायर ब्रिगेड है। प्रेरणा इस्लामी आतंकवाद। आठ हमले दक्षिण मुंबई में हुए। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस में ओबरॉय ट्राइडेंट, ताज पैलेस और टॉवर, लियोपोल्ड कैफे, कामा अस्पताल, नरीमन हाउस, मेट्रो सिनेमा और टाइम्स ऑफ इंडिया की इमारत के पीछे एक गली में और सेंट जेवियर्स कॉलेज, मुंबई के बंदरगाह क्षेत्र के मझगांव में और विले पार्ले की एक टैक्सी में भी विस्फोट हुआ।
28 नवंबर की सुबह तक ताज होटल को छोड़कर सभी स्थलों को मुंबई पुलिस और सुरक्षा बलों ने सुरक्षित कर लिया था। 29 नवंबर को भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी ने शेष हमलावरों को बाहर निकालने के लिए ऑपरेशन ब्लैक टोर्नेडो चलाया। इसकी परिणति ताज होटल में अंतिम शेष हमलावरों की मौत के रूप में हुई और हमलों को समाप्त कर दिया। एकमात्र जीवित हमलावर Ajmal Kasab ने खुलासा किया कि हमलावर अन्य लोगों के अलावा आतंकवादी समूह लश्कर ए तैयबा के सदस्य थे। भारत सरकार ने कहा कि हमलावर पाकिस्तान से आए थे और उनके नियंत्रक पाकिस्तान में थे। पाकिस्तान ने बाद में पुष्टि की कि हमलों का एकमात्र जीवित अपराधी एक पाकिस्तानी नागरिक था। 9 अप्रैल 2015 को हमलों के प्रमुख सरगना जकीउर रहमान लखवी को जमानत पर रिहा कर दिया गया और गायब हो गया। उन्हें 2 जनवरी 2021 को लाहौर में फिर से गिरफ्तार कर लिया गया। 2018 में पूर्व पाकिस्तानी प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने सुझाव दिया कि पाकिस्तानी सरकार ने 2008 के मुंबई हमले में भूमिका निभाई। तरीका हमलावरों ने समय से कई महीने पहले हमले की योजना बनाई थी और कुछ क्षेत्रों को अच्छी तरह से जानते थे कि वे गायब हो जाएंगे और सुरक्षा बलों के जाने के बाद फिर से प्रकट हो जाएंगे। कई सूत्रों ने kasab के हवाले से पुलिस को बताया कि समूह को मुंबई के निवासियों से मदद मिली। हमलावरों ने बांग्लादेश के साथ सीमा के भारतीय हिस्से में खरीदे गए कम से कम तीन सिम कार्ड का इस्तेमाल किया। अमेरिकी राज्य न्यू जर्सी में एक सिम कार्ड खरीदे जाने की भी खबरें थीं। पुलिस ने यह भी उल्लेख किया था कि फरवरी 2008 में गिरफ्तार किए गए लश्कर के एक भारतीय गुर्गे फहीम अंसारी ने नवंबर के हमलों के लिए मुंबई के ठिकानों की तलाशी ली थी। बाद में पुलिस ने दो भारतीय संदिग्धों मिख्तर अहमद, जो कश्मीर के श्रीनगर का रहने वाला है, और कोलकाता निवासी तौसीफ रहमान को गिरफ्तार किया। उन्होंने सिम कार्ड की आपूर्ति की, एक कलकत्ता में और दूसरा नई दिल्ली में। हमलावरों ने एक दूसरे से बात करने के लिए एक सैटेलाइट फोन और सेल फोन का इस्तेमाल किया और साथ ही उनके हैंडलर जो पाकिस्तान में स्थित थे। हमलावरों और उनके आकाओं के बीच भारतीय अधिकारियों द्वारा इंटरसेप्ट किए गए टेप में हैंडलर्स ने हमलावरों को प्रोत्साहन, सामरिक सलाह और मीडिया कवरेज से प्राप्त जानकारी प्रदान की। हमलावरों ने एक दूसरे और समाचार मीडिया के साथ संवाद करने के लिए व्यक्तिगत सेल फोन और उनके पीड़ितों से प्राप्त दोनों का इस्तेमाल किया।
हालांकि हमलावरों को बंधकों की हत्या के लिए प्रोत्साहित किया गया था, लेकिन हमलावर बंधकों की रिहाई के बदले में मांग करने के लिए सेल फोन के माध्यम से समाचार मीडिया के साथ संचार में थे। ऐसा माना जाता था कि भारतीय अधिकारियों को और भ्रमित करने के लिए ऐसा किया गया था कि वे मुख्य रूप से एक बंधक स्थिति से निपट रहे थे। हमलों में चीन के सरकारी स्वामित्व वाले नोरिको द्वारा बनाए गए टाइप छियासी ग्रेनेड का इस्तेमाल किया गया था। इस बात के भी संकेत थे कि हमलावर स्टेरॉइड ले रहे थे। जो बंदूकधारी बच गया उसने कहा कि हमलावरों ने हमलों में इस्तेमाल की गई इमारतों के स्थानों से खुद को परिचित करने के लिए गूगल धरती का इस्तेमाल किया था। दस बंदूकधारी थे, जिनमें से नौ को बाद में गोली मार दी गई थी और एक को सुरक्षा बलों ने पकड़ लिया था। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि वे अपने शुरुआती बिसवां दशा में थे। उन्होंने काली टी शर्ट और जीन्स पहनी थी और वे मुस्कुराते हुए और गोली मारते हुए खुश दिख रहे थे। उनके शिकार। शुरू में यह बताया गया था कि हमलावरों में से कुछ ब्रिटिश नागरिक थे, लेकिन बाद में भारत सरकार ने कहा कि इसकी पुष्टि करने के लिए कोई सबूत नहीं है। इसी तरह बारह बंदूकधारियों की शुरुआती रिपोर्ट को भी बाद में गलत दिखाया गया था। 9 दिसंबर को मुंबई पुलिस ने 10 हमलावरों की पहचान पाकिस्तान में उनके गृह नगरों के साथ की। फरीदकोट से अजमल आमिर, डेरा इस्माइल खान से अबू इस्माइल डेरा इस्माइल खान, मुल्तान से हाफिज अरशद और बाबर इमरान, ओकारा से जावेद, शोएब से सियालकोट, फैसलाबाद से नजीर अहमद और नासिर, आरिफवाला से अब्दुल रहमान और दीपालपुर तालुका से फहदुल्लाह। डेरा इस्माइल खान उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत में है, बाकी कस्बे पाकिस्तानी पंजाब में हैं। 6 अप्रैल 2010 को महाराष्ट्र राज्य के गृह मंत्री, जिसमें मुंबई भी शामिल है, ने विधानसभा को सूचित किया कि 2008 में मुंबई पर हुए हमले में मारे गए नौ पाकिस्तानी बंदूकधारियों के शव जनवरी 2010 में एक गुप्त स्थान पर दफनाए गए थे। मुंबई के एक अस्पताल के मुर्दाघर में मुस्लिम मौलवियों ने उन्हें उनके मैदान में दफनाने से मना कर दिया। हमलावर। हमले में दस हमलावरों में से केवल एक Ajmal Kasab बच गया। उन्हें 2012 में यरवदा जेल में फांसी दी गई थी। हमले के दौरान मारे गए अन्य नौ हमलावरों में हाफिज अरशद उर्फ रहमान बड़ा, अब्दुल रहमान छोटा, जावेद उर्फ अली, फहदुल्ला उर्फ फहद, इस्माइल खान उर्फ इस्माइल, बाबर इमरान उर्फ आकाश थे। नासिर उर्फ उमर, नजीर उर्फ उमर और शोएब उर्फ सोहेब। गिरफ्तारियां। Ajmal Kasab एकमात्र हमलावर था जिसे पुलिस ने जिंदा गिरफ्तार किया था।
सबसे पहले उसने पुलिस इंस्पेक्टर रमेश महाले को बताया कि वो अमिताभ बच्चन का बंगला देखने के लिए भारत आया था और उसे मुंबई पुलिस ने बंगले के बाहर से पकड़ लिया था। हमलावरों की तैयारी, यात्रा और गतिविधियों के बारे में अधिकांश जानकारी मुंबई पुलिस के सामने उसके बाद के कबूलनामे से आती है। 12 फरवरी 2009 को पाकिस्तान के आंतरिक मंत्री रहमान मलिक ने कहा कि पाकिस्तानी नागरिक जावेद इकबाल, जिन्होंने मुंबई हमलावरों के लिए स्पेन में वीओआईपी फोन हासिल किया था, और हमद अमीन सादिक, जिसने हमले के लिए धन हस्तांतरण की सुविधा प्रदान की थी, को गिरफ्तार कर लिया गया था। खान और रियाज के नाम से जाने जाने वाले दो अन्य लोगों को भी गिरफ्तार कर लिया गया, जिनका पूरा नाम नहीं दिया गया था। दो पाकिस्तानियों को 21 नवंबर 2009 को ब्रेशिया, इटली, मिलान के पूर्व में गिरफ्तार किया गया था। उन पर हमलों के लिए रसद सहायता प्रदान करने और एक झूठी आईडी का उपयोग करके 200 अमेरिकी डॉलर से अधिक इंटरनेट खातों में स्थानांतरित करने का आरोप लगाया गया था। उनके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था। इंटरपोल द्वारा उनकी संदिग्ध संलिप्तता के लिए और यह पिछले साल की हड़ताल के बाद जारी किया गया था। अक्टूबर 2009 में एफबीआई द्वारा विदेश में आतंकवाद में शामिल होने के लिए शिकागो के दो लोगों को गिरफ्तार किया गया और आरोप लगाया गया, डेविड कोलमैन हेडली और तहव्वुर हुसैन राणा। हेडली, एक पाकिस्तानी अमेरिकी, पर नवंबर 2009 में 2008 के मुंबई हमलों के लिए स्थानों की खोज करने का आरोप लगाया गया था। माना जाता है कि हेडली ने खुद को एक अमेरिकी यहूदी बताया था और माना जाता है कि उसके बांग्लादेश में स्थित उग्रवादी इस्लामी समूहों के साथ संबंध थे। 18 मार्च 2010 को हेडली ने अपने खिलाफ एक दर्जन आरोपों के लिए दोषी ठहराया जिससे मुकदमे में जाने से बचा जा सके। दिसंबर 2009 में एफबीआई ने हेडली के साथ मिलकर हमलों की योजना बनाने के लिए पाकिस्तानी सेना में एक सेवानिवृत्त मेजर अब्दुल रहमान हाशिम सैयद पर आरोप लगाया। 15 जनवरी 2010 को एक सफल स्नैच ऑपरेशन में रॉ एजेंटों ने एक हैंडलर शेख अब्दुल ख्वाजा को पकड़ लिया। 26 बटा ग्यारह के हमलों में हुजी भारत के संचालन के प्रमुख और भारत में एक मोस्ट वांटेड संदिग्ध कोलंबो, श्रीलंका से और उसे औपचारिक गिरफ्तारी के लिए भारत के हैदराबाद ले आए। 25 जून 2012 को दिल्ली पुलिस विभाग ने नई दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर हमले के प्रमुख संदिग्धों में से एक जबीउद्दीन अंसारी उर्फ हमजा को गिरफ्तार किया। कसाब की गिरफ्तारी के बाद से उसकी गिरफ्तारी को इस मामले में सबसे महत्वपूर्ण घटनाक्रम बताया गया। दिल्ली में तीन साल से सुरक्षा एजेंसियां पीछा कर रही थीं। अंसारी लश्कर ए तैयबा का उग्रवादी है और उन दस हमलावरों का हिंदी शिक्षक है जो 2008 में मुंबई हमलों के लिए जिम्मेदार थे। भारतीय अधिकारियों के आधिकारिक अनुरोध के अनुसार उन्हें सऊदी खुफिया अधिकारियों द्वारा गिरफ्तार करने और भारत निर्वासित करने के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। अंसारी की गिरफ्तारी के बाद जांच से पता चला कि 2009 में वो कथित तौर पर महाराष्ट्र सरकार के पूर्व विधायक और मंत्री फौजिया खान के पुराने विधायक छात्रावास के एक कमरे में एक दिन के लिए रुका था। हालांकि मंत्री ने उनसे किसी तरह के संबंध होने से इनकार किया। गृह मंत्री पी चिदम्बरम ने जोर देकर कहा कि अंसारी को पाकिस्तान में एक सुरक्षित स्थान प्रदान किया गया था और वो नियंत्रण कक्ष में मौजूद था, जिसे राज्य के सक्रिय समर्थन के बिना स्थापित नहीं किया जा सकता था। अंसारी की पूछताछ में आगे खुलासा हुआ कि साजिद मीर और एक पाकिस्तानी सेना प्रमुख ने दिल्ली और मुंबई में लक्ष्य का सर्वेक्षण करने के लिए लगभग एक पखवाड़े के लिए नकली नामों के तहत भारत का दौरा किया। झूठे आरोपों पर कई संदिग्धों को भी गिरफ्तार किया गया था। उनमें से कम से कम दो ने लगभग आठ साल जेल में बिताए और उन्हें भारत सरकार द्वारा कोई मुआवजा नहीं दिया गया। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मुझे आशा है कि आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा, इसलिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। अगर आप 26/11 मूवी देखना चाहते हैं तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाएं, मूवी का लिंक है।